हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब आपके लिए बहुत ही बेटरिन रास्ता यानि की इवनिंग स्नेक्स की रेशिपी लाइन ये देखो कितना सॉफ्ट बनाया और देखने में उतना ही कलर्फुल उतना ही ब्यूटिफुल अब धोकला तो आपने बहुत खाय होंगे लेकिन ये धोकला स्टफड धोकला है और वो भी रवा से बनी है तो चलिए शुरू करते हैं इवनिंग स्नेक्स यानि टी रैम स्नेक्स की रेशिपी वो भी इजी एंड क्विक दोस्तों मैं हूँ पिंकी और आपका मेरे किचन में स यानि कि दही एक छोटी चमच नमक या फिर स्वाद के अनुसार अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे मिक्स करने के लिए यहां पर पानी लगेगा तो पानी हम ग्रैजवली डालेंगे एक साथ नहीं डालेंगे ने तो बैटर हमारा ज्यादा पतला हो सकता है बैटर को हमें ज्यादा पतला नहीं करना है जिस तरह से केक का बैटर होता है उसी तरीके से इसका भी बैटर रेड़ी करेंगे आप यहां पर इसकी कंसिस्टेंसी को देख सकते हैं यह मिक्स हो गया अब इसे ढग करके रख देंगे 15 मिनिट के लिए दूसरी तरफ हम इसका स्टफिंग रेड़ी कर लेते हैं तो यहां पर 10 से 12 कलिया ले लेंगे लेसुन की तो हमेशा की तरह मेरी करिया मोटी है इसलिए मैंने कम लिया है आप 10 से 12 लेंगे और यहां पर ल से 3 टेबल स्पून वाटर यानि की पानी और इसका पेस्ट रेड़ी कर लेंगे पेस्ट बनकर तयार है अब इसे एक तरफ रख देंगे और दूसरे प्रोसेस में चलते हैं 15 मिनिट हो चुके हैं और बैटर हमारा रेड़ी हो गया है अच्छे से यह फूल गया है आप करना है यानि कि तीन बोल में हम बैटर को इकवली डिवाइड कर लेंगे दोस्तों यह बहुत ही टेस्टी इवनिंग इसनक है यकीन मानी आप इसे एक बर बनाएंगे तो बार बार बनाकर खाएंगे अब एक बोल में महिआ पे तीन टीजपून गार्लिक मिक्स्टर डाल र करें ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले अब यहां पर डाल देंगे एक टीजपून तेल मैंने इसलिए डाला क्योंकि इससे धोकला अंदर से सॉफ्ट रहता है इसलिए तेल जरूर डाले नहीं तो हो सकता है अंदर से धोकला आपका थोड़ा सा हाड रहे है अब इसे मिला लेंगे अब इसे एक तरफ रख देंगे और बाकी के दो बॉल जो है उसमें भी हम तेल डाल करके अच्छे से मिला लेंगे तो दोस्तों ये इवनिंग स्नेक्स यानि कि टी तैम स्नेक्स धोकला की रेस्पी जटपट से बन कर तयार हो जाती है अब हम एक बड़ा पैन या फिर कड़ाई ले लेंगे और उसमें डाल देंगे तीन ग्लास पानी तो धोकला को हमें स्टीम करना है इसलिए आपके पास कोई भी कटोरी या फिर स्टैंड हो स्टील का वो डाल सकते हैं मेरे पास नहीं है तो मैं यहाँ पे कुकीज कटर का इस्तेमाल कर रही हूँ और इससे ढग करके बॉयल होने देंगे जब तक पानी बॉयल होता है आई हम केक टिम रेडी कर लेते हैं या फिर आपके पास कोई भी थाली या राउंड शेप का प्लेट हो उसे भी यूज़ कर सकते हैं इसमें थोड़ा टेल डालेंगे और इससे अच्छे से ग्रीज कर लेंगे ताकि आप जब ढोगला निकाले तो इसली बाहर आ जाए अब इधर पानी भी बॉयल हो चुका है तब हम फटा फट से एक बोल वाले बैटर में डालेंगे एक टीज़पून बेकिंग पाउडर दो पिंच बेकिंग सोडा आप यहाँ पे चाहें तो इनो का इस्तिमाल कर सक करेंगे और इसे केक तीन में ट्रांसफर कर देंगे इसे अच्छे से फैला देंगे अब इसे इसके ऊपर रख देंगे और हाई फ्लेम में पांच मिनिट के लिए इसे कवर कर देंगे पांच मिनिट के बाद अब इस वाले बैटर में भी हम एक तीज़पून बेकिंग पाउडर दो पिंच बेकिंग सोडा डालेंगे और सेम प्रोसेस रिपीर्ट करेंगे तो ध्यान रहे कि आप इनो या फिर बेकिंग पाउडर बेकिंग सोडा तभी डाले जब आप केक टिन में बैटर को डालने वाले हो अगर आप पहले से डाल के रखोगे इनो या फिर बेकिंग सोडा तो आपका डोकला बहुत स्पॉंजी नहीं बनेगा इसलिए तुरंट डाले और तुरंट ही केक टिन में इसे ट्रांसफर कर दें अब इस मिक्षर को भी हमने ट्रांसफर कर दिया अच्छे से स्प्रेड कर देंगे और इसे भी पांच मिनिट के लिए हाई फ्लेम में रख देंगे पांच मिनिट के बाद तीसरा बैटर भी रेडी कर लेते हैं तो फिर से वही चीज डालेंगे बेकिंग पॉड और बेकिंग सोडा और निबो और ये सारी चीज़े आपको फटा-फट करनी है केक टिन में बैटर को डालने से तुरंट पहले इसे भी इसके ऊपर डालेंगे इसे भी अच्छे से स्प्रेट कर देंगे चारों तरफ इवेंड़ी यकीन मानो फ्रेंड्स ये रेसिपी आपको बहुत ही पसंद आने वाली है इसे भी कवर कर देंगे पांच मिनिट के लिए हाई फ्लेम में टोटल पंदरा मिनिट हो चुके इसे निकाल करके एक तरफ रख देंगे अब इसे ठंडा होने देंगे हमें तुरन धोकला को इसके बाहर नहीं निकाला है जब तक धोकला ठंडा होता है आए तड़का रेडी कर लेते हैं तो एक पैन में एक टेबल स्पून तेल ले लेंगे तेल जब गर्म हो जाए तब किसमें डालएंगे 1 टी स्पुन और इसे तड़कने देंगे राई के berriesप्लेटर होने के बाद आप इसमें डालएंगे 1 टीजीजपुन सफेद वाली तिल, तिल भी जब अच्छे से धुटर होजा तब इसमें डालएंगे 2 पिंच के करीब हींग, तीश से चार सुलिट की आउवा ग्रेइनचृsilी की मात्रा घ्राव घटाया बढ़ा सकते हैं और खोड़ा सा करी लिपस तो मेरे पास grain करी लिफस हैं अगर आपके पास फ्रेश हो तो frame लेपले और इसे भी फ्राइब कर लें तलका रेडी हो चुका है, गैस टॉप को यहां पर बंद कर दें धोकला थंडा हो चुका है, जब यह थंडा हो जाएगा तो आप देखेंगे कि धोकला खुदी केक टीन के सेपरेट हो जाएगा अब आप नाइफ ले ले लेंगे और उसके हेल्प से साइड साइड में थोड़ा सा और सेपरेट कर देंगे ताकि धोकला इसली बाहर आजाए अब एक प्लेट ले लेंगे और इसके उपर रख देंगे और इस तरीके से पलेट देंगे और थोड़ा सा हम टैप कर देंगे ताकि धोकला इसली बाहर आ जाए और ये देखिए धोकला बाहर आ गया है कितना ब्यूटिफुल लग रहा है और ये पॉफेटली बना है अब आप ही बताओ है ना इजी क्विक इंस्टेंट इवनिंग स्नेक्स अब इसे एक बार बनाना तो बनता है सर्थ करने से पहले आप तड़का को इसके उपर डाल दें इसके उपर अच्छे से स्प्रेड कर ले और इसे कट करके भी देख लेते है कि कितना सॉफ्ट बना है ये ये देखें बहुत ही सॉफ्ट बहुत ही कलारफूल और बहुत ही यम्मी आप इसे एक बर बनाए और अपना फिडबेक कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें आपको ये इवनिंग स्नेक्स यानि की टी टाइम स्नेक्स धोकला की रेसिपी कैसी लगी रेसिपी पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें अगले वीडियो में फिर मिलते हैं तिल दें टाटा बाई बाई थांक यू मेरे साथ जुड़े रहने के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर और फेस्बूक पर